आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं, ज़्यादा शक्कर खाने की अगर आपको आदत है तो ये वीडियो आपके लिए है। खास रूप से ज़रूर देखें ये पूरा वीडियो, क्योंकि आपको इससे एक अच्छी जानकारी ही नहीं मिलेगी बल्कि पूरे जीवन सेहतमंद रहने की एक सीख मिलेगी। अगर खाने पीने में ज़्यादा शक्कर यानी कि चीनी मीठा लेते हैं आप तो आपको सावधान होने की ज़रूरत है। ऐसा करना आपकी सेहत के लिए नुकसानदायक होगा। जी हाँ, ज़्यादा शक्कर खाने से आपको एक समझते होंगे आप कि केवल आपको शुगर होने का चांस है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको 7 बीमारियां हो सकती हैं गंभीर। आइए जानते हैं कौन-कौन सी बीमारियां, इसलिए भी बता रहे हैं ताकि आपको इसे कम करने में सुविधा हो, आपके माइंड को पता चल सके कि हाँ ये हमारे लिए नुकसानदायक है। सबसे आम लेकिन गंभीर बीमारी ही नहीं बल्कि कई बीमारियों की जड़ है मोटापा। अगर आप ज़्यादा मात्रा में शुगर लेते हैं तो आपको मोटापा होने के चांसेज बढ़ते चले जाते हैं। जब हम शुगर खाते हैं तो हमारी बॉडी में लिपोप्रोटीन लिपोज बनता है, जिसकी वजह से हमारी कोशिकाओं में फैट जमा होने लगता है और नतीजतन हमारा मोटापा बढ़ता जाता है और ये हमें घेर लेता है। दूसरी बीमारी जानते हैं, जब हम ज़्यादा शुगर लेते हैं तो इसका सीधा असर प्रतिरक्षा तंत्र पर पड़ता है और वह कमज़ोर होता है। और ऐसा होने से क्या होता है, आप सभी जानते हैं कि आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर होगी, यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होगी, तो आप पर मौसमी बीमारियों का अटैक बहुत जल्दी होगा, आप पर वायरस संक्रमण वगैरह का अटैक जल्दी होगा। तो इसलिए शुगर को बाय बाय बोलें। तीसरी, शुगर में कैलोरी के अलावा ऐसा कोई भी पोषक तत्व नहीं होता है जो कि हमारे शरीर की ऊर्जा को बढ़ाने में मदद करे। इसीलिए जब भी आप शुगर की मात्रा अधिक लेंगे तो कुछ समय बाद आप ऊर्जा की कमी और आलस महसूस करेंगे। यह स्थिति लंबे समय तक बनी रहती है तो आपके लिए घातक होगी। चौथा, अधिक शुगर के सेवन से हमारे लीवर का कार्य बढ़ जाता है और शरीर में लिपिड का निर्माण बढ़ जाता है। ऐसी स्थिति में फैटी लीवर डिजीज जैसी समस्याओं का खतरा बढ़ जाता है, तो इसलिए भी शुगर को बाय बाय बोलना है। इसके अलावा ज़्यादा मात्रा में शुगर लेने से ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है, जो कि दिमाग के लिए नुकसानदायक है। इस स्थिति में दिमाग तक सही मात्रा में ग्लूकोज नहीं पहुंच पाता है और दिमाग सही तरीके से कार्य नहीं कर पाता है, जिससे कि मेमोरी लॉस की समस्या आपको हो सकती है। तो इसलिए भी शुगर को बाय बाय बोलें। ये पांचवा था। आइए छठा जानते हैं। समय से पहले बूढ़ा दिखना भी ज़्यादा शुगर लेने का एक बड़ा साइड इफेक्ट होता है। जब हम ज़्यादा मात्रा में शुगर खाते हैं तो यह हमारी बॉडी में इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट बनाती है, जिससे कि त्वचा पर दाने निकलना, बूढ़े होना और झुर्रियाँ पड़ने की समस्याएं होती चली जाती हैं।
सातवां, ज़्यादा शुगर का सेवन हार्ट अटैक या हार्ट स्ट्रोक जैसी समस्याओं के लिए भी जिम्मेदार हो सकता है, क्योंकि यह ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को भी बढ़ाता है, जो कि दिल के लिए घातक है। और सबसे महत्वपूर्ण, शुगर की बीमारी तो आप सभी जानते ही हैं, सर्वविदित है। अगर इनमें से कोई एक होता है मोटापा तो भी शुगर होने के चांसेज होते हैं। तो इसीलिए अब क्या करें, आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा, क्योंकि मीठा तो खाना है, इच्छा होती है आपको, तो सबसे पहले तो नेचुरल तरीके से यानी कि फल फ्रूट्स के माध्यम से आपको मीठा आता है, फिर वो ठीक है। चीनी डायरेक्ट सेवन ना करें, आपके लिए नुकसानदायक है। आप उसकी जगह पर गुड़ का सेवन करें, शहद का सेवन करें, आपके लिए ठीक है। लेकिन चीनी का सेवन घर में ना ही करें तो बेहतर होगा स्टार्टिंग से ही। उसकी जगह फिर भी आप ले सकते हैं मिश्री, लेकिन वो भी ना लें तो ही बेहतर है। आपके लिए बेहतर है कि गुड़ का सेवन करें। गुड़ आपको आजकल का जो माहौल है यानी कि पोल्यूशन भरा वातावरण है उससे भी बचाता है और आपके फेफड़ों वगैरह को भी सुरक्षित रखता है। शरीर में ब्लड बनने में मदद करता है क्योंकि इसमें आयरन होता है, एनीमिया जैसी बीमारी से बचाता है। तो इसीलिए गुड़ का सेवन आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। चीनी की जगह पर गुड़ का सेवन करें। सप्ताह में कभी एक दो बार चीनी खाया आपने, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपके डेली रूटीन में चीनी शामिल है तो आप समझिए कि बीमारियों की तरफ खुद ब खुद बढ़ रहे हैं। आप अपने कदम बीमारियों की तरफ खुद से लेकर के जा रहे हैं। वो कहावत चरितार्थ हो जाती है, आ बैल मुझे मार। तो ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए। आप सभी समझदार हैं, जानते हैं अपनी सुरक्षा के संबंध में, तो कोशिश करें। हम सभी समझ सकते हैं कि हर रोज की आदत हो गई है और हमारी दैनिक रूटीन ऐसी है कि इससे छुटकारा नहीं मिल पा रहा है, तो उसके कुछ सप्लीमेंट्स हैं, उनको यूज कीजिए। और नहीं तो अगर शुगर ले ही रहे हैं यानी कि चीनी डायरेक्ट ले रहे हैं, तो आप सुबह सुबह नीम की पत्ती लीजिए, नीम की एक या दो पत्ती चबा लीजिए, एक पत्ती चबाइए, आपके लिए ठीक रहेगा। सप्ताह में अगर एक दिन चबाते हैं तो आप दो पत्ती चबा लीजिए। अगर आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो सुबह सुबह एलोवेरा का जूस लीजिए, क्योंकि आपको बैलेंस करना पड़ेगा। आपके शरीर में ये जो जाता है और हानि पहुंचाता है तो आपको बैलेंस करना पड़ेगा, अदरवाइज आपकी मुश्किलें बढ़ती चली जाएंगी। इसीलिए जितना ज़्यादा हो सके चीनी को बाय बाय कहिए। नहीं भी कह पा रहे हैं तो आप अपने लीवर को डिटॉक्स करते रहिए, ये बेहद ज़रूरी हो जाता है, नहीं तो आपकी मुश्किलें समय के साथ बढ़ती चली जाएंगी। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic Upchar चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें ताकि अन्य लोगों को भी इसका लाभ मिल सके। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।